हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का Crazy GkTrick के Daily Current Affairs की सीरीज में स्वागत है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखिए, भारत में काफ़ी जगह पर दिवाली को आज सेलिब्रेट किया जा रहा है, काफ़ी जगह पर कल सेलिब्रेट किया जाएगा। तो जितने भी स्टूडेंट हैं जो कि इंडिया के किसी भी कोने से Crazy GkTrick को लगातार देखते हैं, लगातार प्यार देते हैं, आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आराम से मिठाइयाँ खाइए, पटाखे फोड़िए और फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कीजिए, क्योंकि देखिए दिवाली साल में एक बार आती है, बड़ा त्यौहार है, तो आराम से सेलिब्रेट कीजिएगा, धूमधाम से मनाइए। इसके अलावा देखिए कल का जो सेशन है आपको स्क्रीन रिकॉर्डर फॉर्म में मिलने वाला है, क्योंकि मुझे ट्रेवल करना पड़ेगा, तो कल का सेशन आपको स्क्रीन रिकॉर्डर फॉर्म में अवेलेबल होगा। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं 31 अक्टूबर के करंट अफेयर को। ध्यान से एंड तक देखिएगा। पीडीएफ आपको Crazy GkTrick के एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, वहां से आप इसे फ्री ऑफ कॉस्ट कलेक्ट कर सकते हैं। आइए सबसे पहला करंट अफेयर का क्वेश्चन देखिए 31 अक्टूबर के। Ayushman Bharat जन आरोग्य योजना के तहत 70 साल से अधिक आयु वाले व्यक्तियों को कितने लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाएगा? Ayushman Bharat जन आरोग्य योजना की बात करें तो इसकी शुरुआत देखिए 2018 में इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा की गई थी। अब घोषणा की गई है कि 70 साल से ऊपर के जो आयु के जो लोग हैं भारत में, उनको 5 लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाएगा सालाना। ठीक है, Ayushman Bharat जन आरोग्य योजना के तहत अक्टूबर 2024 में पीएम नरेंद्र मोदी ने 70 साल से ज्यादा आयु वाले नागरिकों के लिए Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना की शुरुआत की है। 70 साल से ऊपर के जितने भी इंडियन सिटीजन्स हैं उनको 5 लाख रुपए तक का बीमा कवर यहां पर दिया जाने वाला है। लाभार्थी जो हैं, जो बेनिफिशियरी हैं 70 साल के ऊपर, वो इस योजना के तहत जो 29,000 लिस्टेड हॉस्पिटल्स हैं वहां पर 5 लाख रुपए तक का फ्री ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। ठीक है, तो बहुत ही अच्छी योजना थी, 2018 में इंडियन गवर्नमेंट इसको लेकर आई थी। यूनियन फाइनेंस बजट 2018 में Ayushman Bharat योजना की घोषणा की गई थी। उस वक्त दो पिलर सेट किए गए थे, एक तो देश में 1 लाख हेल्थ और वेलनेस सेंटर की स्थापना करना और 10 करोड़ परिवारों को 5 लाख रुपए प्रतिवर्ष के हेल्थ इंश्योरेंस कवर से जोड़ना, है ना। अब पहले 70 साल के नीचे के सभी लोगों के लिए ये योजना मान्य थी, अब इसे 70 साल के ऊपर के जो इंडियन सिटीजन हैं उनके लिए भी बढ़ा दिया गया है और उनको भी अब 5 लाख रुपए तक का बीमा कवर दिया जाएगा। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने सीनियर सिटीजन्स को आयुष्मान वय वंदन कार्ड हाल ही में प्रदान किए हैं। ठीक है, Ganga Utsav 2024 का आयोजन किस स्थान पर किया जाएगा? Ganga Utsav 2024 का आयोजन किया जाएगा उत्तराखंड के हरिद्वार में। स्वच्छ गंगा मिशन के तहत गंगा उत्सव मनाया जाता है उत्तराखंड के हरिद्वार में, ठीक है ना। Ganga Utsav 2024 में भी मनाया जा रहा है। एक्चुअल में ये जो गंगा उत्सव मनाया जाता है ना, ये एक वर्षगांठ है। जानते हैं किसकी? ये वर्षगांठ है नेशनल रिवर के रूप में गंगा को अपनाए जाने की। गंगा नदी को 4 नवंबर 2008 को नेशनल रिवर घोषित किया गया था, भारत की राष्ट्रीय नदी। तो इसी के सम्मान में, इसी की याद में गंगा उत्सव का आयोजन किया जाता है। उत्तराखंड में हरिद्वार में गंगा नदी पर एक घाट है, चंडी घाट। यहां पर हर साल इसका आयोजन होता है राष्ट्रीय स्वच्छ गंगा मिशन की ओर से, है ना। उद्देश्य क्या है गंगा उत्सव का आयोजित किए जाने का? तो देखिए, गंगा नदी का संरक्षण करना, लोगों को इसकी सफाई के प्रति प्रेरित करना और लोगों में अवेयरनेस लाना कि देश की सभी नदियों को कहीं ना कहीं स्वच्छ रखा जाना चाहिए। ये गंगा उत्सव को मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है। 2024 में उत्तराखंड के हरिद्वार में चंडी घाट पर इसका आयोजन किया जा रहा है। 2008 में गंगा नदी को नेशनल रिवर के रूप में अपनाया गया था, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को पता है फ्रेंड्स कि दिवाली की सेल आप सभी के लिए कंटिन्यू है CrazyGkTrick और Root Application पर। संडे तक आपके लिए कंटिन्यू रहेगी, तो आप फायदा उठा सकते हैं, जहां पर आपको Root Application और CrazyGkTrick application पर सभी कोर्सेस अप टू 80% तक ऑफ में अवेलेबल है। दो कूपन कोड मैंने आपको बताए थे, लक्ष्मी कूपन कोड का आप यूज कर सकते हैं और दिवाली कूपन कोड का भी आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। 1000 एमआरपी से ज्यादा के जो कोर्स है वहां पर आप दिवाली कूपन कोड का यूज कीजिएगा और उसके नीचे के कोर्सेज के लिए लक्ष्मी कूपन कोड का आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। Root Application और CrazyGkTrick application को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, वहां पर आप विजिट कीजिए, चेकआउट कीजिए। आपके एग्जाम ओरिएंटेड काफी सारे कोर्सेस आपको बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट के साथ वहां पर समझाए गए हैं, ठीक है। इसके अलावा देखिए, काफी स्टूडेंट के मैंने कमेंट देखे थे, उनका पूछना था कि सर 100 आवर जीएस का जो कोर्स है वो Hindi में है या इंग्लिश में है, तो मैं आपको बता देता हूं, बायलिंगुअल कोर्स है। सारे सब्जेक्ट जीएस के जितने भी सब्जेक्ट है आप यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए, आपको बहुत ही अच्छी सिंपल ट्रिक से और बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट के साथ ये क्लियर करवाए गए हैं। आपको पता है इंडिया की सभी एग्जाम में, चाहे स्टेट की एग्जाम हो, सेंट्रल की एग्जाम हो, जीएस आपसे पूछा जाता है। तो बहुत ही नॉमिनल चार्जेस में 999 में अभी ये कोर्स आपको अवेलेबल है। हो सकता है इन फ्यूचर आपको ये इतने मिनिमम प्राइस में अवेलेबल ना हो, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर जाकर आप इसे इजीली अवेल कर सकते हैं, ठीक है। और कोई भी डाउट आता है तो नीचे हेल्पलाइन नंबर है आप सभी के लिए, कॉल कर लीजिए, व्हाट्सअप कर दीजिए, आपकी क्वेरी यहां पर सॉल्व हो जाएगी।
थर्ड क्वेश्चन पर आ जाएं। देश का पहला Writers Village किस राज्य में खोला गया? देश का पहला Writers Village खोला गया है उत्तराखंड राज्य में। Writers Village, भारत में जो राइटर्स हैं, जो साहित्यकार हैं, उनको एक ऐसा एटमॉस्फेयर देना जहां पर वो शांति के साथ, क्रिएटिविटी के साथ अपना जो भी उपन्यास है, जो भी रचनाएं हैं वो लिख सके। इसके लिए Writers Village का इनॉग्रेशन भारत के फॉर्मर प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद और उत्तराखंड के governor lieutenant general Gurmeet Singh के द्वारा हाल ही में किया गया। ठीक है, इन दोनों ने मिलकर इनॉग्रेशन किया है देश के पहले Writers Village का। उत्तराखंड में देहरादून से 24 किलोमीटर की दूरी पर यह Writers Village देखने को मिलता है। उद्देश्य मैं आपको बता ही चुका हूं कि इसका उद्देश्य क्या है। सभी राइटर्स को शांत और एक क्रिएटिव एटमॉस्फेयर प्रोवाइड करना ताकि वो अच्छी से अच्छी अपने साहित्य लिख सके, रचनाएं लिख सके, ये Writers Village को स्थापित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। देश के सभी राइटर्स और आर्टिस्ट को एक साथ लाना और साहित्य में कंट्रीब्यूशन को बढ़ावा देना Writers Village का मुख्य उद्देश्य है। स्थापना उत्तराखंड में, ठीक है, देश का पहला है। 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस किस महापुरुष की जयंती पर मनाया जाता है? तो देखिए National Unity Day काफी पूछा जाता है, ध्यान रखना। राष्ट्रीय एकता दिवस ये मनाया जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर। ऐसे काफी सारे डे हैं जो आपको याद रखना चाहिए। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस अभी हमने बात की थी कुछ समय पहले। महात्मा गांधी की जो जयंती है 2 अक्टूबर को महात्मा गांधी की जयंती पर इंटरनेशनली ऑब्जर्व किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस। एक ये हो गया। एक अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती 25 दिसंबर, इस दिन मनाया जाता है गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस, ये याद रखिए। और राष्ट्रीय एकता दिवस सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर मनाया जाता है, ठीक है। 31 अक्टूबर 1875 में सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्म हुआ था। लौह पुरुष, आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाने जाते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, अगर आपको याद हो तो, है ना। देश में देशी रियासतों के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। देश के पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल, ओके। इनके सम्मान में इंडियन गवर्नमेंट ने 2014 में 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में शुरू किया था। अभी राष्ट्रीय एकता दिवस के दिन राष्ट्रीय एकता दिवस समारोह का आयोजन किया गया है गुजरात के केवड़िया में। यहीं पर स्टेच्यू ऑफ यूनिटी देखने को मिलता है, जो कि सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ बयासी मीटर ऊंची प्रतिमा है। तो यहां पर जो समारोह आयोजित किया गया ना, उसकी थीम महाराष्ट्र के रायगढ़ के किले पर आधारित रखी गई थी। छत्रपति शिवाजी की वीरता का प्रतीक मराठा गौरव, ठीक है, रायगढ़ का किला है, ये थीम ली गई थी एकता दिवस समारोह में। तो राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, ये याद रखिए कब? 31 अक्टूबर को। देश में यूनिटी को प्रोत्साहित करना, देश में सोसाइटी को एक साथ लाना, इस दिन को मनाए जाने का मुख्य उद्देश्य है। और साथ ही साथ सरदार वल्लभ भाई पटेल के जो विचार हैं, जो उपलब्धियां हैं, उनसे लोगों को अवगत कराना। सरदार वल्लभ भाई पटेल के बारे में आपको कैजुअली कुछ पता होना चाहिए, कुछ चीजें हैं, जैसे 31 अक्टूबर 1875 में इनका जन्म हुआ था। 15 दिसंबर 1950 में 75 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया था। इन्हें भारत रत्न दिया जा चुका है 1991 में। Statue of unity 182 metre Gujarat में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है। जब संविधान का निर्माण हो रहा था ना, तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो ये सारी कैजुअल इंफॉर्मेशन है, याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछी जा सकती है। आगे बढ़ेंगे। अक्टूबर 2024 में निम्नलिखित में से किसे फिजी के सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया? तो companion of the order of Fiji से सम्मानित किया गया है श्री श्री रविशंकर को। जानते हैं श्री श्री रविशंकर एक आध्यात्मिक गुरु है। आर्ट ऑफ लिविंग के माध्यम से इन्होंने मानव सेवा, मानव सेवा, समाज सेवा के लिए काफी काम किया। तो फिजी ने अपने देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान companion of the order of Fiji से सम्मानित किया है श्री श्री रविशंकर को। यहां पर इमेज देखिए, आध्यात्मिक गुरु, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें आपको पता चल गई। श्री श्री रविशंकर को यह जो सम्मान है रिपब्लिक ऑफ फिजी के प्रेसिडेंट रातू विलियामे ने प्रदान किया। रातू विलियामे वर्तमान में फिजी के प्रेसिडेंट है। श्री श्री रविशंकर को यह जो सम्मान है, है ना, ह्यूमैनिटी के लिए उनके काम के लिए, मानव सेवा के उनके काम के लिए और भारत अलग अलग कम्युनिटीज के मध्य में शांति और सद्भावना स्थापित करने के लिए उनके जो प्रयास है, इस कारण दिया गया। आर्ट ऑफ लिविंग के माध्यम से ये मानव सेवा के लिए कार्य करते हैं। आपको यहां पर यह फैक्ट नोट करना चाहिए कि अगस्त 2024 में इसी साल भारत की प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू को भी companion of the order of Fiji से सम्मानित किया जा चुका है। फिजी का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और शुरुआत की गई थी 1995 में। अगस्त में दिया गया था द्रौपदी मुर्मू जी को और अब दिया गया है श्री श्री रविशंकर को। फोर्थ भारत स्पेन फोरम का आयोजन किस स्थान पर किया गया? फोर्थ भारत स्पेन फोरम का आयोजन किया गया है हाल ही में मुंबई में। आंसर है मैंने कल भी आपको, कल के सेशन में भी स्पेन के बारे में कैजुअल फैक्ट बताए थे। स्पेन के पीएम पेड्रो सांचेज भारत की यात्रा पर है, तो स्पेन के प्रधानमंत्री पेड्रो पेड्रो सांचेज ने मुंबई में फोर्थ India-Spain Forum का हाल ही में इनॉग्रेशन किया। दोनों देशों के मध्य में ट्रेड को बढ़ावा देना, इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देना, कॉपरेशन को बढ़ावा देना इस फोरम को आयोजित किए जाने का मुख्य उद्देश्य है। फोर्थ India-Spain Forum आयोजन कहां हुआ है? मुंबई में। ठीक है, कल के सेशन में मैंने आपको बताया था कि इंडिया और स्पेन ने मिलकर 2026 को कल्चर, टूरिज्म और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के वर्ष के रूप में सेलिब्रेट करने की घोषणा की थी। इंडिया और स्पेन मिलकर 2026 को कल्चर, टूरिज्म और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के रूप में मनाएंगे। और अब India-Spain Forum का इनॉग्रेशन फोर्थ सीजन है, कहां किया गया? मुंबई में। चर्चा में रहा Bandhavgarh National Park किस राज्य में स्थित है? Bandhavgarh National Park यह देखने को मिलता है हमें मध्य प्रदेश राज्य में। कहां पर? एमपी में। Bandhavgarh National Park मध्य प्रदेश में स्थित है। अभी सुर्खियों में क्यों है भाई? तो पहले लोकेशन देखते हैं। यह है एमपी का मैप। आप पूर्व में आएंगे तो आपको ये पर्टिकुलर शायद वर्डिंग ना दिखे, पर ये एक लोकेशन है। मध्य प्रदेश के पूर्व में उमरिया देखने को मिलता है, एक जिला है, यहां पर फैला हुआ है Bandhavgarh National Park. एक से ज्यादा जिलों में देखने को मिलता है, लेकिन सबसे ज्यादा इसका क्षेत्र उमरिया में देखने को मिलता है। Bandhavgarh National Park है। अभी सुर्खियों में इसलिए है क्योंकि जहरीले पदार्थ के कारण सात हाथियों की एक साथ मौत हो गई है Bandhavgarh National Park में। इसके बाद जो wild life crime control bureau है, इसकी दिल्ली की एक कमेटी हाथियों की मौत के मामले की जांच करने के लिए बांधवगढ़ आई हुई है। सात हाथियों की मौत हो गई है एक साथ जहरीले पदार्थ के कारण। तो Bandhavgarh National Park सुर्खियों में है, मध्य प्रदेश के पूर्व में उमरिया जिले में देखने को मिलता है। ठीक है, नाइनटीन सिक्सटी एट में नेशनल पार्क बनाया गया था एमपी में। रॉयल बंगाल टाइगर यहां पर देखने को मिल जाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग चीज, भारत में सबसे ज्यादा बाघ घनत्व Bandhavgarh National Park में देखने को मिलता है। व्हाइट टाइगर भी देखने को मिल जाते हैं, हाथी तो मिलेंगे ही, इनकी मृत्यु हुई है, पर व्हाइट टाइगर यहां पर देखने को मिलते हैं एमपी में। और बाघ घनत्व के आधार पर भारत का आ, सबसे ज्यादा बाघ घनत्व कहां पर है भारत में? Bandhavgarh National Park में। ठीक है, बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ नेशनल पार्क है Bandhavgarh National Park. ठीक है, आगे आइए। Punjab National Bank का एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया? हाल ही में Punjab National Bank के एमडी और सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया है अशोक चंद्रा को।
आंसर बी, अशोक चंद्रा। हाल ही में इंडियन गवर्नमेंट ने Punjab National Bank का एमडी और सीईओ अशोक चंद्रा को अपॉइंट किया है। वैसे फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशन ब्यूरो ने उनकी नियुक्ति को हाल ही में मंजूरी दी थी, तो उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट ने अशोक चंद्रा को Punjab National Bank का एमडी और सीईओ अपॉइंट किया। इसके पहले अशोक चंद्रा केनरा बैंक में एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पद पर अभी तक कार्यरत है, जो कि अतुल कुमार गोयल की जगह लेंगे। पंजाब नेशनल बार, नेशनल बैंक के पहले एमडी और सीईओ कौन थे? तो ये अतुल कुमार गोयल थे, और अब इनका स्थान लेंगे कौन? तो ये हो जाएंगे अशोक चंद्रा। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने अक्टूबर 2024 में Global TB Report 2024 जारी की है? तो भाई डिसीज पे रिपोर्ट नॉर्मली कौन जारी करता है? जो हेल्थ के लिए काम करने वाली संस्था होगी, है ना, तो ये हो जाएगी WHO. देखिए इंटरनली कुछ डेटा को इन्होंने रिवील किया है, कुछ की पॉइंट्स बताए हैं, लेकिन वो हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए हमको ये याद रखना पड़ेगा कि Global TB Report 2024 किसने जारी की, तो ये WHO ने जारी की है। पर फिर भी हम कुछ की पॉइंट्स तो देखेंगे, ऐसे तो छोड़ेंगे नहीं। WHO ने ग्लोबल ट्यूबरक्लोसिस मतलब टीबी रिपोर्ट 2024 में यह बताया है कि 2022 में, 2024 में जारी हुई है रिपोर्ट, 2022-23 का डेटा लिया। अपनी इस रिपोर्ट में WHO ने बताया कि 2022 में तेरह लाख बीस हजार लोगों की मौत टीबी से हुई है और 2023 में यह आंकड़ा साढ़े बारह लाख लोगों का रहा है। और टीबी की बीमारी से जो 98% लोग हैं मरने वाले, वो कहीं ना कहीं लोअर इनकम वाले जो देश है या मिडिल इनकम वाले जो देश है, मध्यम आय और निम्न आय वाले, अफ्रीकी देश है ना, विकासशील देश, यहां पर टीबी के 98% मामले मरने वालों के देखने को मिले। और आगे चलकर टीबी से जो हमको हमने खत्म करने का जो लक्ष्य रखा है उसको अगर पूरा करना है तो फाइनेंशियल हेल्प की जरूरत पड़ेगी टीबी को खत्म करने के लिए। पिछले साल एक करोड़ अस्सी लाख लोगों में टीबी देखने को मिली थी WHO के अनुमान के अनुसार। 2027 तक अगर टीबी का उन्मूलन करना है तो काफी पैसे की जरूरत पड़ेगी, फाइनेंशियल हेल्प की जरूरत पड़ेगी और अफ्रीकी देश और विकासशील देशों में टीबी के लिए एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा अगर खत्म करना है तो। तो ये कुछ की पॉइंट्स हैं जो कि WHO ने दिए हैं। यहां पर कुछ ऐसा डेटा नहीं है जो हमको याद रखना पड़े। टीबी के बारे में पर हमको पता होना चाहिए। बैक्टीरिया के कारण होने वाला रोग है, ठीक है, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नामक बैक्टीरिया के कारण होता है, इसीलिए इसे शॉर्ट में कहा जाता है टीबी। ठीक है, शरीर में कौन सा अंग प्रभावित होता है, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। तो फेफड़े प्रभावित होते हैं, ध्यान रखना टीबी के कारण। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका दौरे के लिए भारतीय क्रिकेट टीम का कोच किसे नियुक्त किया गया? दक्षिण अफ्रीका दौरे के लिए भारतीय क्रिकेट टीम का कोच नियुक्त किया गया है वीवीएस लक्ष्मण को। वैसे इंडियन क्रिकेट टीम के कोच कौन है? गौतम गंभीर। लेकिन जो दक्षिण अफ्रीका का दौरा इंडियन क्रिकेट टीम करेगी टी ट्वेंटी क्रिकेट सीरीज के लिए, वहां पर नवंबर में दौरा है भारतीय टीम का साउथ अफ्रीका में टी ट्वेंटी सीरीज के लिए, तो यहां पर कोच के रूप में काम करेंगे कौन? तो यह है वीवीएस लक्ष्मण, क्योंकि गौतम गंभीर बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया जाने वाले हैं। ठीक है, तो टी ट्वेंटी सीरीज में दक्षिण अफ्रीका जो टीम जाएगी दौरे पर उसके कोच कौन? वीवीएस लक्ष्मण। और इस दौरे में इंडियन क्रिकेट टीम के कैप्टन कौन रहेंगे? सूर्य कुमार यादव। ओके, तो यहां पर 31 अक्टूबर के सभी करंट अफेयर हो गए। ध्यान से हमने एक एक फैक्ट को नोट किया, एक एक क्वेश्चन को समझा। अब हम बात करेंगे लास्ट डे के करंट अफेयर के रिवीजन की। जल्दी से आंसर ले लेते हैं, दिवाली भी मनाना है, ठीक है, शॉपिंग भी करना हो सकती है। चलिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान से देश की पहली एयर एम्बुलेंस सेवा संजीवनी की शुरुआत की है? तो ये क्या था आंसर? एम्स ऋषिकेश। इसके बाद किस फीमेल फुटबॉलर को बैलन डी और अवार्ड 2024 दिया गया? एटाना बोनमाटी, स्पेन की है, महिला फुटबॉल खिलाड़ी। 29 अक्टूबर को नवा आयुर्वेदिक दिवस मनाया गया। नवे आयुर्वेद दिवस की थीम क्या है? तो Ayurveda innovation for global health. October 2024 में किसने एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन का पदभार ग्रहण किया? तो यह है विपिन कुमार। ठीक है, भारत और कौन सा देश मिलकर वर्ष 2026 को, अभी हमने बात की है, संस्कृति, पर्यटन और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वर्ष के रूप में मनाएंगे? तो इंडिया और स्पेन। भारत के पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में भारत माता सरोवर का इनॉग्रेशन किया? तो गुजरात में। ग्लोबल फाइनेंस मैगजीन ने भारत के किस बैंक को 2024 के बेस्ट बैंक अवार्ड से सम्मानित किया? तो यह बैंक हो जाएगा कौन? एसबीआई। किस देश के खिलाड़ी मैथ्यू वेड ने संन्यास की घोषणा की? तो ये खिलाड़ी है कहां के? ऑस्ट्रेलिया के। रेलवे सुरक्षा बल ने किस स्थान पर डिजिटल मेमोरियल ऑफ वेलोर का शुभारंभ किया? तो ये किया गया नई दिल्ली में। और last question, world justice project rule of law index 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो इंडिया की रैंक है 79, है ना। ये सारे क्वेश्चन लास्ट सेशन में हमने डिटेल में समझे थे। अब हम कल के क्वेश्चन ऑफ द डे के आंसर ले लेते हैं।
यूनेस्को का हेडक्वार्टर कहां पर है? पेरिस, फ्रांस में। ब्रिक्स का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहां हुआ? तो यह रूस में हुआ था 2009 में। और गदर पार्टी की स्थापना की बात करें तो सोहन सिंह भाकना और लाला हरदयाल, इन्होंने मिलकर 1913 में गदर पार्टी की स्थापना की थी। सबसे ज्यादा नाम उसमें लाला हरदयाल का ही सुनने को मिलता है, पर ये दोनों संस्थापक सदस्य थे। ठीक है, तो ये हमारे आंसर हो गए। अब आज के क्वेश्चन ऑफ द डे ले लीजिए, कमेंट में आंसर कीजिएगा। इंटरपोल का हेडक्वार्टर कहां देखने को मिलता है? और हड़प नीति के तहत हड़पा गया पहला राज्य कौन सा था? और केंद्र सरकार ने किस केंद्र शासित प्रदेश की राजधानी का नाम बदलकर श्री विजयपुरम किया है? तो इन तीनों क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में। सेशन कैसा लगा ये भी बताइएगा। सेशन पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मुलाकात करेंगे नेक्स्ट डे के करंट अफेयर में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।